नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज का टॉपिक है बुद्धि के सिद्धांत, जिसमें पहला तत्व है, पहला सिद्धांत है एक तत्व सिद्धांत, Uni Factor Theory. आप देख सकते हैं ये बुद्धि के चौदह सिद्धांत है, जिसे हम वन बाई वन करके अलग-अलग वीडियो में पढ़ेंगे, समझेंगे। तो आज का पहला सिद्धांत है एक तत्व सिद्धांत। एक कारक सिद्धांत या एक तत्व सिद्धांत बुद्धि का सबसे प्राचीन सिद्धांत है और इसके प्रतिपादक एल्फ्रेड बिने थे। इसके समर्थकों में टर्मन, स्टर्न और बर्ट का नाम शामिल रहा है। बिने का मानना है कि व्यक्ति के शरीर में उपस्थित सभी मानसिक शक्तियां जैसे तर्क शक्ति, विचार, निर्णय, कल्पना, अमूर्त चिंतन, समस्या समाधान आदि सभी मिलकर एक तत्व के रूप में कार्य करती हैं और यही तत्व बुद्धि का एक तत्व कहलाता है। बिने का मानना है कि बुद्धि के इस एक तत्व का व्यक्ति के पर पूरा नियंत्रण हो जाता है, अतः इस सिद्धांत को निरंकुशतावादी सिद्धांत भी कहते हैं। यदि यह तत्व क्रियाशील अवस्था में होता है तो व्यक्ति सफलता को प्राप्त करता है और यदि यह एक तत्व निष्क्रिय अवस्था में पहुंच जाता है तो व्यक्ति कार्य करने में असफल हो जाता है। वर्तमान में इस सिद्धांत को, को कोई नहीं मानता, क्योंकि कोई ये नहीं मानता कि बुद्धि केवल एक तत्व ही है।